हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो स्से स्मार्ट क्लासिज बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका स्से स्मार्ट क्लासिज में तो CGL 2019 के लिए भाई अपनी जी जान लगा दीजिए 2018 जिनका नहीं हुआ तो भाई बहुत महनत कीजिए तो उसके रिगार्डिंग अगर आप इंगलिश की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो भाई मैंने अपने चैनल पर बेस्ट कंटेंट डला है इसके लाबा इंगलिश के लिए इडियम और फ्रेसिस की वोकाप्स की बुक कंप्लीट है बाई लिंग्वल है उतना भी कर लोगे बहुत जादा हो जाएगा मतलब इतना बेस्ट कॉन्टेंट है उसमें इसके लाबा डिस्क्रिप्टिव अगर 2018 के लिए प्रिपेर कर रहे हैं हिंदे के भी बहुत से टोपिक जो हैं वो मैंने कवर किये हैं सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में है और मोस्ट इसकाउंटेट ओफर भी आपको पता है तो CGDA केस के रिगार्डिंग में अपडेट आपको बता देता हूँ देखे इसमें नेक्स डेट ओफियरिंग जो हो आपकी 13 नुमंबर को रखी गई है 13 नुमंबर 2019 को इसके लबा जो सुप्रीम कोट है इसमें CGDA जिन्होंने केस किया था वह विकैंसिस एड की जाए या ना क केस लगा दिया था असल में केस लगाने वाले वही स्टुडेंट थे जिनको लगता होगा कि हमारी जो है वह मार्क्स बहुत कम है पर उन्होंने केस कर दिया था कहीं न कहीं लगता होगा कि यह वकैंसी एड हो जाने से हमें जो हो क्या ना कोई चांस मिल जाए पर सुप्री सीख 3 weeks time to file an affidavit file करने के लिए 3 weeks का टाइम ऐससी जो है वो सीख कर रहा है तो भाई यह कुछ information थी जो आज हुई है अब जो आपका result है 15 नूमर है तो उससे पहले अगर इसमें cgda के vacances में यह case जीज जाते हैं तो आपकी vacances शायद add हो जाएं बट इससे पहले मैं आपको बताया था vacances इन्होंने सीधा मना किया था पर फिर भी पता नहीं इस case में कुछ बचा नहीं है यह vacances एड नहीं की जाएंगी यह clear हो चुका था बट फिर भी देखो अगर लगाया है case हलां कि यह result एक तरीके से इसमें case में update यह रहेगी आप जो 13 नुवंबर को अगर कोई result declare हुआ कि इसमें आपकी कोई vacances एड नहीं की जाएंगे ठीक है so I hope यह वीडियो आपके लिए helpful रहे होगी like और subscribe जरूर कीजिएगा धन्यवाद